चुनावों का दौर लगातार जारी है। लोकसभा चुनाव का दौर अभी खत्म ही हुआ कि ECI, election commission of India ने सात राज्यों की तेरह विधानसभाओं में उपचुनाव की घोषणा कर दी। चुनाव आयोग के मुताबिक तमिलनाडु की एक, मध्य प्रदेश की एक, उत्तराखंड की दो, पंजाब की एक, हिमाचल की तीन, बिहार की एक, बंगाल की चार सीटों पर 10 जुलाई के दिन वोट डाले जाएंगे। इन सीटों पर नोटिफिकेशन 14 जून को जारी होगा। उपचुनाव के नामांकन की आखिरी तारीख 21 जून निर्धारित की गई है। नामांकन की स्क्रूटनी 24 जून को होगी, वहीं नाम वापस लेने की आखिरी तारीख 26 जून तय है। इसके बाद वोटिंग 10 जुलाई को होगी और नतीजे 13 जुलाई को आएंगे। उत्तराखंड में भी दो विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं। ऐसे में बीजेपी और कांग्रेस समेत अन्य राजनीतिक दल इन सीटों पर होने जा रहे उपचुनाव को लेकर कमर कस चुके हैं। जहां एक तरफ बीजेपी ने बद्रीनाथ और मंगलौर विधानसभा उपचुनाव के लिए प्रभारी नियुक्त कर दिए थे, वहीं कांग्रेस ने भी उपचुनाव की तैयारियां तेज कर दी हैं। बद्रीनाथ विधानसभा सीट से विधायक राजेंद्र भंडारी लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए थे, जिसके बाद 17 मार्च से बद्रीनाथ विधानसभा सीट खाली हो गई थी। वहीं बसपा यानी बहुजन समाज पार्टी के विधायक सरवत करीम अंसारी के निधन के बाद मंगलौर सीट भी खाली चल रही है। ऐसे में कांग्रेस और भाजपा दोनों विधानसभा सीटों पर होने जा रहे चुनाव पर जीत का दावा कर रहे हैं। आज हम बात करते हैं मंगलौर सीट की। मंगलौर विधानसभा हरिद्वार जिले की 11 विधानसभा सीटों में से एक सीट है। 2022 के चुनाव के दौरान चुनाव आयोग के आंकड़े के अनुसार इस विधानसभा सीट पर कुल पंजीकृत मतदाताओं की संख्या एक लाख नौ हजार पाँच सौ तीन थी, जिसमें से पुरुष मतदाताओं की संख्या अट्ठावन हजार छह सौ अट्ठावन जबकि महिला मतदाताओं की संख्या पचास हजार आठ सौ बीस है। मंगलौर उत्तराखंड के मुस्लिम बहुल सीटों में शुमार है। उत्तराखंड विधानसभा की ये ऐसी सीट है जिस पर लंबे समय से कांग्रेस और बीएसपी के बीच मुकाबला होता रहा है। मंगलौर सीट पर ज्यादातर बसपा का कब्जा रहा है। राज्य बनने के बाद से अब तक पांच चुनावों के परिणाम जारी हो चुके हैं, जिसमें चार में बसपा उम्मीदवारों ने जीत हासिल की है, जबकि एक बार कांग्रेस के खाते में ये सीट गई है। लेकिन इस सीट के किंग कांग्रेस से 2022 में उम्मीदवार रहे काजी निजामुद्दीन रहे। वो इस सीट पर तीन बार विधायक निर्वाचित हो चुके हैं, जिसमें उन्होंने दो बार बसपा और एक बार कांग्रेस के टिकट पर मंगलौर से चुनाव जीता है। काजी निजामुद्दीन ने 2002 और 2007 का चुनाव बसपा के टिकट पर जीता था। 2002 में उन्होंने सरवत करीम अंसारी को हराया था। तब सरवत करीम अंसारी कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़े थे। 2007 में काजी निजामुद्दीन ने रालोद यानी कि राष्ट्रीय लोकतांत्रिक दल के चौधरी कुलवीर सिंह को हराया था। कांग्रेस से सरवत करीम अंसारी इस बार तीसरे नंबर पर रहे। 2011 में काजी निजामुद्दीन ने कांग्रेस का दामन थाम लिया और 2012 का चुनाव काजी ने इस सीट पर कांग्रेस के टिकट पर लड़ा था।
इस चुनाव में उनका मुकाबला बसपा के सरबत करीम अंसारी से हुआ। इस चुनाव में बसपा के सरबत करीम अंसारी ने छह सौ अट्ठानवे मतों के अंतर से जीत दर्ज की। वहीं 2017 में कांग्रेस के काजी निजामुद्दीन और बसपा के सरबत करीम अंसारी के बीच फिर मुकाबला हुआ, जिसमें काजी ने दो हज़ार छह सौ अड़सठ मतों के अंतर से जीत दर्ज की। 2022 में बहुजन समाज पार्टी के सरवत करीम अंसारी ने फिर कांग्रेस के काजी निजामुद्दीन को केवल पाँच वोटों से हराया था। बसपा के सरवत करीम अंसारी को 32,660 वोट मिले थे, वहीं कांग्रेस के काजी निजामुद्दीन को बत्तीस वोट मिले थे। भाजपा के दिनेश पवार तीसरे स्थान पर रहे थे, उन्हें अठारह वोट मिले थे। उत्तराखंड में 2022 का चुनाव आम आदमी पार्टी ने भी लड़ा था। मंगलौर सीट से आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी नवनीत राठी थे, उन्हें मात्र दो हज़ार पाँच सौ चौवन वोट मिले थे। भाजपा का प्रदर्शन इस सीट पर कभी भी ठीक नहीं रहा। 2002 में इस सीट पर भाजपा से नागेंद्र कुमार ने चुनाव लड़ा, उन्हें आठ हज़ार दो सौ अट्ठानवे वोटों के साथ तीसरा स्थान मिला था। 2007 में हवलदार हरपाल सिंह को अपना कैंडिडेट बनाया भाजपा ने। इस बार भाजपा के हरपाल सिंह चौथे स्थान पर रहे और उन्हें केवल 1302 वोट ही मिले। 2012 में भाजपा ने मुस्लिम कैंडिडेट कलीम को टिकट दिया। इस बार फिर भाजपा चौथे स्थान पर रही और भाजपा के कैंडिडेट को मात्र दो हज़ार इकसठ वोट ही मिले। 2017 में ऋषिपाल बालियान मंगलोर से भाजपा के कैंडिडेट बने और इस बार भाजपा फिर से तीसरे नंबर पर रही। इस बार भाजपा कैंडिडेट को सोलह हज़ार नौ सौ चौसठ वोट मिले। 2022 में भाजपा के दिनेश पवार तीसरे स्थान पर रहे थे और उन्हें अठारह हज़ार सात सौ तिरसठ वोट मिले थे। अब इस बार उपचुनाव में इस सीट पर मुकाबला दिलचस्प होगा। भाजपा और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी दोनों के लिए इस सीट को जीतना सच में नाक का सवाल होगा। पिछले कई उपचुनाव को अगर देखा जाए तो कुछ गणित या कुछ समीकरण जीत की गारंटी की तरह काम करते, पर यह सीट सारे समीकरणों को धता बता रही है। कोई भी उपचुनाव हो, उसमें एक समीकरण तो यह होता है कि किसी विधायक की मौत के बाद उस सीट पर उस विधायक के परिवार के सदस्य को टिकट मिलता है और वो जीत हासिल कर लेता है। दूसरा समीकरण होता है कि जिस पार्टी की सरकार होती है, ज्यादातर उपचुनाव में उस पार्टी को एज होता है और वो पार्टी ही चुनाव जीतती है। वहीं यहां तीसरा एक और समीकरण है। हाल ही में लोकसभा चुनाव पूरे हुए हैं। काजी निजामुद्दीन ने अपने एक्स अकाउंट में एक पोस्ट डाली है, जिसमें उन्होंने मंगलौर के लोगों को कांग्रेस को चवालीस हजार एक सौ एक मतों के लिए आभार व्यक्त किया है।
इस पोस्ट के अनुसार लोकसभा चुनाव में हरिद्वार लोकसभा प्रत्याशी के लिए इस विधानसभा से कांग्रेस को चवालीस हजार एक सौ एक वोट मिले हैं, भाजपा के प्रत्याशी को इक्कीस हजार एक सौ वोट मिले हैं और बसपा के प्रत्याशी को पाँच हजार पाँच सौ सात वोट मिले हैं। इस सीट पर उत्तर प्रदेश की राजनीति का भी बड़ा प्रभाव रहता है और जिस प्रकार से इस बार भाजपा के लिए उत्तर प्रदेश से परिणाम सुखद नहीं रहे हैं, अगर उस परिणाम का असर इस सीट पर पड़ता है तो कांग्रेस के लिए ये सीट आसान हो सकती है। और वैसे भी काजी निजामुद्दीन इस सीट से बड़ा मुस्लिम चेहरा है, तो कांग्रेस इस सीट पर बढ़त बना सकती है। अब इस सीट पर अगर उत्तराखंड बनने के बाद आंकड़ों पर नजर डालें तो भाजपा के लिए यह सीट जीतना बहुत टेढ़ी खीर नजर आता है। पर जैसे हम पहले बता चुके हैं कि ज्यादातर जिस पार्टी की सरकार होती है उस पार्टी को एज होता है और वो पार्टी ही चुनाव जीतती है, और यहाँ पार्टी भाजपा है जिसकी प्रदेश के साथ साथ केंद्र में भी सरकार है। अब पुराने आंकड़ों के बल पर तो यह सीट जीतना मुश्किल लगता है, पर एक कंडीशन है जिस पर भाजपा ये सीट जीत सकती है, वो ये है कि भाजपा विधायक सरवत करीम अंसारी के परिवार के किसी को भाजपा ज्वाइन करा ले और उसे टिकट दे दे, तो सिंपैथी के आधार पर और भाजपा की डबल इंजन की सरकार के नाम पर यह सीट भाजपा के खाते में आ सकती है। हो सकता है कि भाजपा ने इस पर काम भी शुरू कर दिया हो, पर कुछ भी हो, एक बात तो पक्की है कि इस सीट का मुकाबला जरूर बेहद दिलचस्प होगा। अब हम कल बात करेंगे बद्रीनाथ की सीट पर। आपको ये जानकारी कैसी लगी, कमेंट बॉक्स पर अपनी राय जरूर दें।